Hi friends, welcome to Advent Info Hub. दोस्तों, अक्सर हमारी बातें होती हैं, हम कुछ ना कुछ लेके आते हैं और शेयर भी करते हैं। बहुत सारे चीज़ के बारे में आपको बताता हूं और बहुत सारे चीज़ से आपको नॉलेज देता हूं। दोस्तों, आज आपके लिए एक बेहतरीन ऐसे ही मेडिसिन्स के बारे में बताएंगे जो हमारे चेहरे पे होने वाले जो मुहासे होते हैं, पिंपल्स पिंपल्स होते हैं, ब्लैक हेड्स हो जाते हैं, वाइट हेड्स हो, उसको कैसे रोका जाए और उस पर कैसे सफलता पाया जाए, जो कि हमारे चेहरे पे अक्सर ये प्रॉब्लम होने की वजह से हम काफ़ी इरिटेट महसूस करते हैं और दूसरे से फेस नहीं मिला सकते हैं। तो इसके बारे में आज हम बताएंगे कि इसको कैसे ठीक किया जाए दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आप तैयार हैं तो मिलते हैं एडवेंट इन्फो हब में, थोड़ी ही देर में आपसे बातें करेंगे और बहुत सारी चीज़ों को जानकारी भी देंगे। तो आइए देखते हैं एडवेंट इन्फो हब। फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे एक्नीसोल ए नैनो जेल के बारे में। इसमें क्या पाया जाता है दोस्तों और ये कौन से कॉम्बिनेशन से बना है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है और ये हमारे चेहरे पे कैसे काम करता है। जो होने वाले एक्नी पिंपल वल्गेरिस हो जाते हैं, मुहासे हो जाते हैं, ब्लैक हेड वाइट हेड जैसे हो जाते हैं, इससे कैसे छुटकारा पाया जाए दोस्तों। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि इससे कैसे छुटकारा पाया जाए दोस्तों। तो सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि एक्नीसोल ए नैनो जेल जो है सिस्टोपिक कंपनी द्वारा बनाई गई और बेची जाती है। और ये मैं बताना चाहता हूं कि कील मुहासों के लिए ये काफ़ी कारगर है और अच्छा तरीके से हमारे स्किन पे काम करता है और जो भी हमारे स्किन पे बैक्टीरिया होता है उसे मारता है दोस्तों और उससे छुटकारा दिलाता है। तो मैं बताना चाहता हूं कि इसके कम्बिनेशन है adapalene gel and clindamycin phosphate gel है, जो दो कम्बिनेशन से मिलके बना है और ये 15 ग्राम ट्यूब में मार्केट में अवेलेबल है और ये बेहतरीन तरीके से हमारे स्किन पे काम करता है दोस्तों। दोस्तों, इसके वर्क के बारे में हम बात करेंगे, इसके डोजेज के बारे में हम बात करेंगे और इसका कैसे इस्तेमाल करेंगे उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। दोस्तों, क्या इसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है, वो भी जानेंगे थोड़ी ही देर में। तो सबसे पहले हम मैं बता दूं दोस्तों, अक्सर लोग पहले प्राइस की बात करते हैं, जो मैं भी बताना चाहता हूं दोस्तों कि ये इसका मैक्सिमम रिटेल प्राइस है वन एटी नाइन रुपीज़, जो अफोर्डेबल है, कोई भी अफोर्ड कर सकता है अपने स्किन के लिए, अपने चेहरे पे होने वाले दाग धब्बे, झाइयाँ झुर्रियाँ जैसे बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए। तो दोस्तों, मैं बना, बताना चाहता हूँ कि ये कैसे काम करता है और किसको इसको इस्तेमाल करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए दोस्तों। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों कि ये इसका दो कम्बिनेशन है जिससे मिलके ये बना है। और मैं बताना चाहता हूँ जो हमारे चेहरे पे, स्किन के चेहरे पे जो बाहरी त्वचा है उसी पे ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए दोस्तों। और इस्तेमाल करने का तरीका ये है दोस्तों कि जब भी भी आप इसका इस्तेमाल करें तो आप अपने हाथों को सही तरीके से धो लें और अपने चेहरे को धो लें और उसके बाद तौलिए से पोंछ लें, उसको ड्राई करें। और ड्राई करने के बाद जहाँ भी आपके चेहरे पे एक्ने पिंपल वल्गेरिस है उस उस जगह पे आप फिंगर से आप उस एरिया पे जाके इसका इस्तेमाल करें दिन में, तो ये काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगा दोस्तों। फ्रेंड्स, मैं बताना चाहता हूं कि जब भी भी आप कोई भी दवा इस्तेमाल करते हैं या किसी भी मेडिकल स्टोर से लेते हैं तो वहाँ फार्मासिस्ट से ज़रूर कंसल्ट कर लें या दुकानदार से ज़रूर कंसल्ट कर लें कि इसका क्या और कैसे इस्तेमाल करें कि बेहतर फ़ायदा उठा सकते हैं। वैसे दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि इसका इस्तेमाल, सही इस्तेमाल एक डॉक्टर से कंसल्ट करके ही होता है, क्योंकि डॉक्टर डॉक्टर उस स्किन को देखता है दोस्तों, और स्किन के देखने के बाद उस स्किन पे क्या और कौन सा लेयर कितना ज़रूरी है उसके हिसाब से ही बताता है और ट्रीटमेंट करता है, उसके हिसाब से चलता है। वैसे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कहीं भी अगर किसी भी मेडिकल स्टोर से लेते हैं तो मेडिकल स्टोर से ज़रूर कंसल्ट कर लें, उसके हिसाब से ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि अगर कोई भी एलोपैथिक मेडिसिन अगर आप लगाते हैं, अगर कोई भी साइड इफ़ेक्ट अगर आपके स्किन पे दिखाई जा देता है, जैसे आपके चेहरे पे इचिंग हो जाए, रेडनेस हो जाए, एलर्जी हो जाए, स्वेलिंग हो जाए, उस पीरियड में उस दवा को, उस मेडिसिन को बंद करके तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट कर, करना चाहिए। और डॉक्टर जैसे कंसल्ट, डॉक्टर जैसे भी आपको बताता है उसके हिसाब से ही आपका इस्तेमाल करना चाहिए दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छा है, अच्छे तरीके से हमारे स्किन पे काम करता है दोस्तों। आप इसका इस्तेमाल करके बेहतर फ़ायदा उठा सकते हैं। और ये पंद्रह ग्राम ट्यूब में अवेलेबल है। और जैसे कि मैं बताना चाहता हूँ कि इसकी एक्सपायरी जनवरी 2022 तक है दोस्तों। और ये हमारे स्किन के लिए बेहतर वर्क करता है दोस्तों। और किसको इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए दोस्तों। अक्सर देखते हैं दोस्तों काफ़ी महिला भी इसका इस्तेमाल करती हैं, लेकिन जो प्रेग्नेंट लेडी है उसको इसका इस्तेमाल से अवॉइड करना चाहिए, या जैसे डॉक्टर आपको कंसल्ट करता है, जैसे डॉक्टर आपको कंसल्ट करता है उस हिसाब से ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए, नहीं नहीं तो नहीं करना चाहिए दोस्तों। ये हमारे चेहरे पर होने वाले कील मुहासे जो होता है उसके लिए बेहतरीन है, अच्छा तरीके से काम करता है दोस्तों। और मैं बताना चाहता हूँ कि इस क्रीम को जब भी, भी आप इस्तेमाल करें तो ये थोड़ा सा ये टाइम एक्सटेंड आप करके ही लें और इस क्रीम को एक हफ़्ता या पंद्रह दिन या एक महीने लगा के छोड़ना नहीं है। जैसे जैसे इस स्किन को लगाएंगे और आपके चेहरे से जो एक्ने पिंपल गायब होता जा, होता चला जाएगा, उस पीरियड में इसको बंद नहीं करना है। आप अपने निजी डॉक्टर से कंसल्ट करें और जैसा डॉक्टर आपको बताता है उसके हिसाब से ही आपका इस, इसका बंद करें या ना करें या आगे कंटिन्यू रखें और कितना कंटिन्यू रखें ये उसके परामर्श के ही हिसाब से आप इसका इस्तेमाल करें दोस्तों। दोस्तों कुछ इसमें वार्निंग भी है, जैसे यहाँ दिया हुआ है कि जो keep out of reach of the children, बच्चे से इसको दूर रखें। हमारे avoid contact with eyes and mucous membranes जो होता है हमारे आसपास के आंखों के नीचे, मुंह के पास, इससे अवॉइड कर दूर रखें दोस्तों। और जब भी इसका इस्तेमाल करें तो इसके कैप को सही तरीके से बंद कर ले ताकि हमारा जो क्रीम है वो बचा रहे और आप कंटिन्यू उसका इस्तेमाल कर, कर सकें दोस्तों। दोस्तों तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, आप लाइक करें, शेयर करें और आगे जानने के लिए एडवेंट इन्फो हब को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं न्यू अपडेट्स वीडियो पाने के लिए। तो दोस्तों मैं आज, आज आपसे इजाज़त चाहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई सोच, एक नई उमंग और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। शुक्रिया दोस्तों।